जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे Meen राशि वालों के लिए 24 सितंबर गुरुवार का दिन कैसा रहने वाला है। आइए शुरू करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि और मूल नक्षत्र। आज के दिन सूर्य कन्या राशि में रहने वाले हैं और वहीं चंद्रमा धनु राशि में। आज हम बात करेंगे आपकी फैमिली के लिए, दाम्पत्य जीवन के लिए, लव लाइफ के लिए, स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा के लिए, बिजनेस और व्यापार के लिए, फाइनेंशियल स्थिति के लिए, जॉब के लिए और अंत में बात करेंगे उपाय की और साथ ही बात करेंगे शुभ समय और राहु काल की। राहु काल में किसी भी शुभ काम की शुरुआत भूलकर भी ना करें, क्योंकि वो काम आपके पूरे नहीं हो पाते हैं। सबसे पहले बात करें आपकी फैमिली के बारे में। आज का दिन आपकी फैमिली को लेकर बहुत ही बेहतर दिन कहा जा सकता है, क्योंकि घर का माहौल इस समय बहुत ही बेहतर रहेगा। इस समय आपको अपनी माता से सहयोग मिलने जा रहा है और साथ ही आपको भाई बहनों से भी सहयोग मिलने जा रहा है। इस समय आप अपने घर के महत्वपूर्ण कामों को निपटाने की कोशिश करेंगे, जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। बात करें आपके दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन को लेकर आज का दिन बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है, क्योंकि आज आप अपने जीवन साथी की बहुत ही केयर करेंगे। उनकी जरूरतों को पूरा करने के लिए, उनको खुश रखने के लिए आज के दिन कई सारे महत्वपूर्ण काम करेंगे। वहीं आज के दिन आपकी संतान से संबंधित कोई परेशानी, कोई चिंता शुरू हो सकती है। आज के दिन आप अपनी संतान का, अपने बच्चों का ख्याल रखने की कोशिश करें। फिर आज का दिन आपकी संतान को लेकर बेहतर कहा जा सकता है। बात करें आपकी लव लाइफ की, तो लव लाइफ को लेकर आज का दिन बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है। आज के दिन आपको लव मेट से कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है, जिससे कि आज का दिन आपका बहुत ही बेहतर हो जाएगा। बात करें यदि आपके स्वास्थ्य की, तो आज के दिन आपका बदन दर्द, सर दर्द जैसी समस्या हो सकती है। इस समय आप ज्यादा से ज्यादा अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखने की कोशिश करें। योगा, मेडिटेशन, प्राणायाम, एक्सरसाइज, इन चीजों को अपने जीवन में शामिल करें, जिससे कि आप स्वस्थ रहें, फिट रहें। बात करें यदि शिक्षा की, तो ये समय आपकी शिक्षा को लेकर बेहतर कहा जा सकता है। इस समय शिक्षा से संबंधित किसी तरह की कोई परेशानी उत्पन्न नहीं होगी। बात करें आपके बिजनेस और आपके व्यापार की, तो बिजनेस को लेकर आज का दिन बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है। इस समय आप अपनी मेहनत और अपने काबिलियत के दम पर अपने बिजनेस और अपने व्यापार में लाभ कमाने जा रहे हैं। इस समय आपको अपने बिजनेस और व्यापार में बहुत ही अधिक लाभ देखने को मिलेगा। इस समय आपके सोचने की क्षमता, आपके डिसीजन लेने की क्षमता बहुत ही बेहतर रहेगी, जिससे आपको बिजनेस और व्यापार में कई गुना लाभ देखने को मिलेंगे। इस समय आपके कारोबार में, आपके बिजनेस में मनवांछित फल प्राप्त होने जा रहे हैं। इसलिए आज का दिन आपके बिजनेस और आपके व्यापार को लेकर बहुत ही बेहतर दिन कहे जा सकते हैं। बात करें आपकी जॉब की, तो ये समय जॉब को लेकर भी बेहतर समय कहा जा सकता है। इस समय आप जॉब से संबंधित परेशानियों से मुक्ति पाने जा रहे हैं। आज का दिन उन लोगों के लिए भी बहुत ही बेहतर दिन कहा जा सकता है जो लोग अब तक जॉब की तलाश में थे। जॉब तलाश कर रहे लोगों के लिए ये समय बेहतर कहा जा सकता है, क्योंकि आज के दिन आपको इनकम के साधन प्राप्त हो सकते हैं, जिससे आप इनकम कर सकते हैं। इसलिए आज का दिन जॉब को लेकर बहुत ही बेहतर दिन कहा जा सकता है। बात करें फाइनेंशियल स्थिति की, तो इस समय फाइनेंशियल स्थिति को लेकर सब कुछ बेहतर देखने को मिल रहा है। बिजनेस और व्यापार में आपको इस समय लाभ मिलने जा रहा है। वहीं आज के दिन पुराने समय में लिए गए कर्ज आपको वापस मिल सकते हैं। आज के दिन निवेश करने से भी आपको फायदे देखने को मिलेंगे, लेकिन निवेश करने से पहले किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेकर ही निवेश करें, जिससे कि आपको फायदे मिल सके। बात करें यदि उपाय की, तो आज आप ओम गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करें। बात करें यदि शुभ समय की, तो अभिजीत मुहूर्त जो ग्यारह बजकर उनचास मिनट से शुरू होकर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। बात करें अमृत काल की, तो सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से शुरू होकर एक बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है। आज के दिन रवि योग भी रहने वाला है, जो शाम दस बजकर छह मिनट से शुरू होकर पूरी रात रवि योग रहेगा। ऐसे में किसी भी शुभ काम की शुरुआत आप कर सकते हैं। बात करें राहु काल की, एक बजकर तैतालीस मिनट से शुरू होकर तीन बजकर चौदह मिनट के बीच राहु काल रहने वाला है। इस समय किसी भी शुभ काम की शुरुआत आप ना करें, क्योंकि आपके काम पूरे नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों, जाना आपने Meen राशि वालों के लिए 24 सितंबर गुरुवार का दिन कैसा रहने वाला है।